दक्षु चिमटी दे दो ना, दे दो ना चिमटी दे दो बाबू। कहाँ है चिमटी, कहाँ है? ये देखिए ग्रीन कलर की चिमटी है ना मेरे पास, इसका दूसरा सेट इसके पास है, एक पिंक भी लिए हुए, ग्रीन भी लिए हुए, लो ये भी ले लिया बाबू। दोनों मुझे दे दो, दे दो, हाँ एक दे दो, एक दे दो, एक एक दे दो, दे दो ना। नहीं दोगे? नहीं दोगे? जल्दी लाओ, जल्दी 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 मम्मा को दे दो, जल्दी दे दो, हाँ जल्दी लाओ। एक और, एक और, एक और, ना ना ना, अच्छा लो लो लो, एक और दो, अच्छा ये ले लो, लो लो, अब नहीं दोगे?
गाइस गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आद्या को स्कूल छोड़ दिया है, अब मेरे हस्बैंड लेके गए हैं उसको। और उसके बाद दक्ष के साथ में मस्ती थोड़ी सी हुई है, मेरी क्लिप्स वगैरह नहीं दे रहा था वो। एंड अभी मैं बेड को सही कर रही हूँ, थोड़ा सा टाइडी कर रही हूँ। आप सभी को पता है मेरा जो घर का झाड़ू पोछा है वो सुबह ही हो जाता है, इसीलिए मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाती हूँ। मैं जो रात को कपड़े पहने होती हूँ वही पहने पहने सारे घर की क्लीनिंग वगैरह कर लेती हूँ, तो मैं वो चीज़ कैमरे में नहीं शूट करती हूँ। बट अभी मैं बेड वगैरह क्लीन बाद में करती हूँ, जब बच्चे सो के उठ जाते हैं और वो आद्या स्कूल चली जाती है और दक्ष और मैं ही रह जाती हूँ। तो यहाँ पे दक्ष भी है। एंड ये जो साइकिल है इसके बारे में बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा है। जो स्कूटर है आद्या का, जो मैंने आद्या के बर्थडे पे लिया था। एंड ये जो स्कूटर है मैंने ऑनलाइन ऑर्डर लगाया था, ऑनलाइन AMAZON से लिया था। मुझे इसका प्राइस याद नहीं है, लेकिन देखती हूँ अगर मुझे लिंक वगैरह मिला तो जिसको चाहिए वो मुझे मैसेज करेगा तो मैं उसको वो लिंक दे दूँगी, तो वहाँ से वो बाई कर लेगा अपने बच्चे के लिए। एंड बहुत ही अच्छा है, मजबूत है, क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसलिए मैंने इसे लिया भी है। और दक्ष अभी उसको चलाना सीख रहा है, मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है कि दक्ष उसे चलाना सीख रहा है। एंड थोड़ा थोड़ा सा प्रैक्टिस करते करते उसको हल्का हल्का सा आ भी गया है और वो हार भी नहीं मानता है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर बच्चा हार नहीं मानता है ना तो वो जल्दी जल्दी सारी चीज़ें मतलब जल्दी जल्दी सीख लेगा। तो बस बेड को ठीक करके आई हूँ। आप देख सकते हो दक्ष कैसे चला रहा है। मुझे कभी कभी बिलीव नहीं हो रहा था, मुझे जब कैमरे में देख रही हूँ ना कि मैंने तो ध्यान ही नहीं दिया, वो तो चला कर ले गया। बहुत अच्छे से चला रहा है, धीरे धीरे करके वो सीख भी जाएगा। एंड ये बहुत सारे कपड़े हैं जो कि कल धुले थे और मैंने और मैंने इनको तय नहीं लगाया था तो मैं इनको तय लगा के रख रही हूँ। बेडशीट वगैरह है, कुछ कपड़े हैं बच्चों के, कुछ मेरे हस्बैंड के। तो बस ये सारी बेडशीट ना जब 2 या 3 इकट्ठी हो जाती हैं तब मैं वॉश कर देती हूँ। कभी-कभी मुझे एक ही बेडशीट वॉश करनी पड़ती है, ऐसा भी हो जाता है। तो बस यहाँ पे ये 2 बेडशीट थी और काफ़ी पुरानी भी हो गई, मुझे बेडशीट नहीं लेनी है, अब कब लाऊंगी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। देखिए एक चीज़ और है कि हम जो महिलाएं हैं कोई भी चीज़ सामान घर का खरीदती हैं तो जब हम लोगों का जो एक्स्ट्रा बजट जो थोड़ा बहुत हम लोग सेविंग करते हैं या फिर कभी-कभी सारी चीज़ों में से कुछ कपड़े पे कुछ चीज़ें में से पैसे जो है बच जाते हैं, तब हम लोग उन सारी पैसों का इन सारी चीज़ों में इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, ज़रूरतें इतनी ज़्यादा बढ़ जाती हैं कि मुझे मतलब हम महिलाओं को लेना ही पड़ता है। जैसे कि अभी मुझे ज़रूरत बहुत बढ़ गई है बेडशीट की, बहुत ज़्यादा फैट हो चुकी हैं, पुरानी हो चुकी हैं, तो मैं लूँगी। तो जैसे होता है ना कि कभी-कभी हर मंथ हम लोग जब राशन भरवाते हैं तो राशन भरवाने के साथ साथ कभी-कभी कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा भी आ जाती हैं और फिर नेक्स्ट मंथ में उनकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो उनकी जब ज़रूरत नहीं पड़ती है तो वो अगले महीने जो हम राशन लगाएंगे ना तो वो थोड़ा सा पिछले मंथ से कम में आएगा, क्योंकि कम चीज़ें मंगाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी चीज़ें वहाँ पर रखी हैं वो ख़राब ना हो जाए, इसलिए। तो फिर उससे थोड़ा सा पैसा जो हम लोगों का बच जाता है महिलाओं का, तो हम लोग उसको इस। तो दोस्तों अभी मैंने दक्ष को नहला के तैयार कर दिया है, उसको कुछ खिला पिला दूंगी, मैं भी खा लूँगी, फिर आध्या को लेने जाएंगे हम दोनों लोग स्कूल में। बड़ी मेहनत लगती है, सच बता रही हूँ, इतनी भयंकर धूप होती है। उसके बाद फिर शाम को हम लोगों को जाना है एक पार्टी में, बर्थडे पार्टी में, तो वहाँ पे जाने वाले हैं। बट वहाँ पे जाने से पहले मेरा फेस ना बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, फिर मैंने एक फेशियल इस्तेमाल किया है। चलिए मैं आप लोगों को भी दिखाती हूँ मैंने कौन सा फेशियल यूज़ किया है।
पर्दे पे रहने दो, पर्दा ना हटाओ, पर्दा जो उठ गया तो डल स्किन दिख जाएगी। क्या आप भी ये डल स्किन को पर्दे पीछे छुपाते हो? पर्दे से ना सही, मेकअप से छुपाते ही होंगे। क्या आपको भी पता है कि केमिकल वाले मेकअप से फेस और भी ज़्यादा डल हो जाता है और इससे आपकी नेचुरल ब्यूटी खो सकती है। नेचुरल ब्यूटी के लिए हल्दी बेसन भी लगाया होगा, पर क्या इंस्टा ग्लो मिला है आपको? नहीं मिला ना। इंस्टा ग्लो के लिए सोच रहे हो तो चलो फेशियल करा लेते हैं, पर अपॉइंटमेंट लो, सैलून जाओ, कितना ट्रबल हो जाता है और टाइम वेस्टिंग भी होता है, इवन कॉस्टली भी होता है। बट अगर हमें ऐसा कुछ मिल जाए जो इंस्टा ग्लो भी दे, कॉस्टली भी ना लगे और सैलून भी ना जाना पड़े, तो आप सभी के लिए इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर आई हूँ मैं ये।
That is NEUD 6 step DIY makeover facial kit for salon like instant glow at home. इस 6 step DIY makeover facial kits में वो सारे स्टेप हैं जो सलोन लाइक फेशियल में होते हैं। इसमें आपको घर बैठे सिर्फ 30 मिनट में मिल जाएगा आपके चेहरे पे एकदम ग्लो। ये दिखाती हूँ मैं आपको ये 6 स्टेप्स कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला जो स्टेप है वो है क्लींजिंग मिल्क, सेकंड जो है ये फेस स्क्रब, थर्ड है face massage cream and fourth है फेस पैक एंड फिफ्थ है फेस सीरम एंड सिक्स है सनस्क्रीन। एंड ये सारी चीज़ें जब फेशियल कराने हम लोग जाते हैं ये सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं फेशियल। सबसे पहले अपने कोई भी फेवरेट फेस वॉश से अपने फेस को वॉश कर लीजिएगा एंड उसके बाद फर्स्ट स्टेप है क्लींजिंग मिल्क। तो आप थोड़ा सा क्लींजिंग मिल्क लीजिएगा और अपने फेस को क्लींज कर लीजिएगा। इसको अच्छे से क्लींज करने के बाद आप फेस वॉश कर लीजिएगा। Then उसके बाद मैं इस्तेमाल करूँगी सेकेंड स्टेप। सेकेंड स्टेप जो है वो है फेस स्क्रब। ये फेस स्क्रब आपको बस थोड़ा सा लेना है। इसमें हल्के हल्के से एकदम बारीकी से पार्टिकल्स हैं जो कि बिल्कुल भी हार्श नहीं है। यह आपके फेस की डर्ट स्किन को क्लीन करते हैं एंड बहुत ही अच्छे से आपको आपके फेस को क्लीन कर देते हैं। तो बस हल्के हल्के हाथों से 5 मिनट तक मसाज करनी है, इससे स्क्रब करना है, उसके बाद क्लीन कर लेना है। नेक्स्ट स्टेप है वो है ये फेशियल क्रीम जो कि मसाज क्रीम है। इसके लिए थोड़ा सा आपको टाइम लेना पड़ेगा, आपको 10 मिनट इसमें लिखा हुआ है। हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है जेंटली एंड उसके बाद अपने फेस को फेस वॉश मतलब फेस को क्लीन कर देना सादा पानी से। उसके बाद आपको यूज़ करना है ये फेस पैक, जिसको आप आराम से अपने हाथों से या फिर ब्रश की हेल्प से अपने फेस पे लगा सकते हो। और इसको केवल केवल 10 मिनट तक रखना है। सबकी स्किन अलग अलग टाइप की होती है, कोई 10 मिनट लेता है, कोई 5 मिनट लेता है। तो 10 मिनट के अंदर ये बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो गया है। अब आपको इसको वॉश कर लेना है नॉर्मल वाटर से। अब मैंने इसको वॉश कर लिया है अच्छे से। अब उसके बाद मैं अप्लाई करूंगी इसमें सीरम जो अब पैक आया है वो लगाएंगे। सीरम लगाते ही मेरी जो स्किन है वो बहुत ही ग्लोइंग हो गई थी एंड बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइज हो गई थी। तो बस सीरम लगाते ही मेरे फेस पे एक अलग सी चमक आ गई थी। तो लास्ट एंड लीस्ट मैं लगाऊंगी सनस्क्रीन। तो ये जो सनस्क्रीन है, अगर आप डे टाइम पे फेशियल कर रहे हैं तो आप ये सनस्क्रीन ज़रूर लगाइएगा। सो आप सभी डिफरेंस देख सकते हैं कि मेरा फेस कितना ग्लोइंग लग रहा है। आल्सो NEUD ने सर्वे किया है, उसमें भी 90% लोगों ने माना कि NEUD 6 step DIY makeover facial kit is instant glow मिलता है एंड 90% लोगों ने इसे अपने फैमिली फ्रेंड्स को रिकमेंड भी किया है। इसमें कोई हार्श केमिकल नहीं है like paraben, sulphate and formaldehyde. So guys, आप इसको बाय कर सकते हैं www.everteennude.com से and it's also available on Amazon and Flipkart. तो इसको बाय कीजिए एंड ट्राई कीजिए, अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर कीजिए।
सो गाइज मैं ये वाला सूट पहनने जा रही हूँ। ये सूट है ग्रीन वाला, नया ही रखा हुआ है अभी, मैंने अभी पहना नहीं है। ये देखिए गोसरिकी का है और इसकी चुन्नी कुछ इस तरीके की है, शाइनिंग वाली, और इसका ये पैंट है। तो बस को फटाफट से पहन लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ आपको लुक। हाय गाइस, तो मैं तैयार हो गई हूँ। बस पसीना बहुत निकल रहा है, गर्मी बहुत है, तो बस मैं तैयार हो गई हूँ। मैंने लिपस्टिक लगाई है और हल्का सा लाइनर लगाया और कुछ भी नहीं लगाया, यहाँ तक कि पाउडर भी नहीं लगाया। इतनी गर्मी और स्वेटिंग हो रही है, बस पाउडर लगाओ ना तो ऐसे ऐसे पसीना के निशान बन जाते हैं।
तो चलना नहीं, हम तुम्हें लेने जाएंगे, चलो।
ये रहा मेरा पूरा लुक। सो गाइज मैं आ चुकी हूँ। सामने जो एक बॉय बैठा है, बेबी बॉय, ये देखिए इसी का जन्मदिन है। ये उसकी मम्मी है जो पिंक कलर की फ्रॉक में है, वो उसकी बहन है और वो मेरी आद्या खड़ी हुई है। और यहाँ भाभी जो है मुझसे बहुत सारी बातें कर रही है। मैं आपको बता देती हूँ, ये जालौन की बहू है, जैसे कि मैं जालौन की बहू हूँ, जैसे ये भी जालौन की बहू हैं। तो हम दोनों लोग मिल गए हैं। और ये भैया हैं जो जालौन के ही हैं, ये भी टीचर हैं गवर्नमेंट। इनकी और मेरे हस्बैंड की जॉब एक साथ ही लगी है, हम लोग एक साथ ही रहने आए हैं। बस फ़र्क इतना है कि थोड़ा सा दूर रहते हैं, मैं थोड़ा सा मतलब ये थोड़ा पहले रहते हैं और मैं थोड़ा और आगे रहती हूँ, बस इतना सा फ़र्क है। एंड ये देखिए केक वगैरह लगाया जा रहा है। ये राजस्थानी रेस्टोरेंट है और बस अब केक कट होगा। सबसे पहले हम लोग स्टार्टर वगैरह ले चुके हैं, उसके बाद अब केक कट हो रहा है। एंड बहुत ज़्यादा बच्चे एक्साइटेड रहते हैं। मेरी आध्या बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, बोल रही थी मम्मा मैं केक काटूंगी, बल्कि वो बोल रही थी आज मानस का बर्थडे है। देखिए आप केक पे लिखा हुआ है मानस, इनके बेबी का नाम है मानस। ये भाभी हैं। और जब हम दो बहुएं मिलते हैं ना तो बहुत सारी गॉसिप होती है, बहुत सारी बातें होती हैं। एंड जब दिवाली पे जब हम घर जाते हैं, ऐसे ये भी घर जाती हैं। तो बस यही है, अपने परिवार से दूर हैं और अपने परिवार से दूर, अपने घर परिवार से सबसे अलग एक अनजान शहर में एक अनजान परिवारों के साथ में, मतलब और भी यहाँ पे लोग हैं उनके साथ में हम अपने सुख दुख अच्छे पल हर एक पल एंजॉय कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे केक कट हो रहा है। Happy birthday to you, Happy birthday to you, happy birthday dear Manas, happy birthday to you, happy birthday बेटा। एंड दक्ष मेरा बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, ये देखो क्लैपिंग कर रहा है। एक भैया और हैं, ये भी गवर्नमेंट टीचर में ही हैं। इनकी जब ये आए थे सीतापुर में जॉब करने तब ये अनमैरिड थे, लेकिन अब वो मैरिड भी हैं और इनकी एक बहुत ही प्यारी सी करीबन 2.5 साल की बेटी नित्या है जो कि बहुत ज़्यादा क्यूट है। एंड मेरे दक्ष से वो करीबन 3 मंथ मतलब छोटी है, ऐसा कुछ कह सकते हैं। बस तो बस यहाँ पे ये देखिए केक कट हो गया है, बट भाभी जो है टीका लगाना भूल गई थी, तो वही है टीका लगा। मैंने बोला लगा दो कोई बात नहीं, टीका तो लगा ही दीजिएगा। तो अभी मैं, मेरी फैमिली मतलब दक्ष, आद्या और मेरे हस्बैंड और मैं फोटो क्लिक कराने आए हैं। एंड उसके बाद साथ ही साथ बेबी को केक भी खिलाएंगे। ये मानस जो है आद्या से छोटा है और जिस स्कूल में आद्या पढ़ती है उसी में मानस पढ़ता है। मानस अभी उसमें है नर्सरी में और आद्या हमारी केजी में है। बट आद्या को फर्स्ट में कराना था मुझे, लेकिन कोविड के चक्कर में 2 साल लॉस होने की वजह से उससे केजी की फर्स्ट की बजाय केजी में एडमिशन मिला। एंड खैर जो भी है ठीक है, नेक्स्ट ईयर देखेंगे। एंड यहाँ पे मैंने केक वेक खिलाया है और फिर अब ये भाभी फोटो शूट करा रही हैं, थोड़ा बहुत 1-2 पिक्चर्स अच्छा लगता है क्लिक करना कराना। एंड उसके बाद डिनर टाइम हो गया था, तो दाल, 2 टाइप की पनीर की सब्जी, रोटी, सैलेड और मीठे में तो केक ही था। और हम लोग जो स्टार्टर है वो ले चुके थे, स्प्रिंग रोल वगैरह खा ही चुके थे। तो बस इस तरीके से बर्थडे पार्टी हुई, आप देख सकते हो। ये वाली जो रो है इसकी हाफ रो हम लोग हैं, मतलब हम लोग सभी लोग हैं हाफ रो में, और रेस्टोरेंट में और भी बहुत से कस्टमर वगैरह थे, वो अलग थे, वो अलग ही है। खैर जो भी है, तो बस ये है नित्या जो कि बड़ी क्यूट है, प्यारी सी। यहाँ पे मैं दक्ष को केक वेक खिला रही हूँ क्योंकि खाना वगैरह खा चुकी हूँ मैं। एंड ये नित्या की मम्मी नित्या को पानी पिला रही है। बहुत ज़्यादा जब भी मैं बुला रही थी दक्ष शरारत मत करो, तो खुद भी बोल रही थी, दक्ष को बख्श कह रही थी। एंड बड़ी प्यारी बड़ी क्यूट सी बेबी है एंड कुछ खा पी नहीं रही थी बस। तो बस वही है, ऐसा ही रहा ये वाला व्लॉग। I hope आपको पसंद आया हो बर्थडे व्लॉग। अगर आपको थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नया है सब्सक्राइब करना। एंड यहाँ पे एक ऐसी चीज़ हुई थी जो मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ऐसा यहाँ पे क्या हुआ था।
जो मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं था। खैर नेक्स्ट वीडियो इंतजार करना। उसके बाद जाते जाते भी हम लोगों ने एक साथ बहुत सारी सेल्फी ली, फोटोज क्लिक कराई एंड बहुत मज़ा आया। एंड मेरी हालत तो देख ही सकते हो, मैं काफ़ी ज़्यादा वीक हो गई हूँ। तो सबके बीच में मैं बहुत ही पतली दुबली सी लग रही हूँ एंड मैं बहुत ज़्यादा वीक हो गई हूँ, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। तो बस देखती हूँ क्या होगा, पता नहीं क्या हुआ है मुझे। बट बर्थडे था, सेलिब्रेशन था, इनवाइटेड थी मैं, मेरी फैमिली, तो हम लोग आए थे। तो चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ख्याल रखिएगा और खुश रहिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you for watching, bye.